हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ढेर सारी सब्जियाँ से बनने वाली नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप इवनिंग स्नैक्स में बना सकते हैं या फिर आपके घर यदि कोई गेस्ट आ रहे हो तो भी आप बना सकते हो। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, देखने में इसका लुक जोरदार रहता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो आज हम इस रेसिपी को बनाएंगे दाल और चावल से। उसके लिए क्या करना है, 1 कप चावल रात भर भिगो के छोड़ देना है और साथ में 1 कप दाल, दाल में चना दाल लेना है आधा और आधा उड़द दाल लेना है, आधा से थोड़ा सा कम उड़द दाल। तो दोनों की क्वांटिटी लगभग सेम रहेगी दाल और चावल की। हो सके तो आप ना दाल ज़्यादा डालना तो ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। और यदि शाम में बना रहे हो तो आप सुबह भिगो के छोड़ देना दाल और चावल को, आसानी से 4 से 5 घंटे में फूल जाता है। तो मैं सुबह बना रही थी इसलिए रात में भिगो के छोड़ दी हूँ। तो अब इसे पीस लेंगे। तो दाल चावल को पीसने के लिए क्या करेंगे, मिक्सी के जार में दोनों को साथ में ही डाल देंगे, एक ही साथ आसानी से पिस जाता है। आप इसमें फ्रेंड्स ज़्यादा पानी डाल के भी पीस सकते हो, घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, मीडियम ही रखना है। तो अब इसमें डाल देंगे 2 हरी मिर्ची, तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। साथ में ही 1 टुकड़ा अदरक है, अदरक का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब ढक्कन बंद करके पीस लेंगे। यदि आप लहसुन खाते हो तो लहसुन भी डाल के पीस सकते हो। एकदम स्मूथ पिस चुका है, एकदम हल्का सा भी दानेदार नहीं होना चाहिए, जितना स्मूथ हो सके उतना पीस लो आप। तो हमने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। तो अब इसमें 2 चम्मच दही डाल देंगे। दही से क्या होता है, एकदम खट्टा होता है, हल्का सा खटास आता है और फर्मेंट भी जल्दी होता है थोड़ा सा। तो डाल के इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, क्योंकि ये नाश्ता तुरंत मीन्स पीस के तुरंत बनाएंगे तो खट्टा तो होगा नहीं, इसीलिए दही डाल दे रहे हैं। दही डालने से क्या होगा कि टेस्ट फ्लेवर थोड़ा सा चेंज होता है, अच्छा लगता है। तो देखिए पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो ढक्कन बंद करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे सेट होने के लिए। आधे घंटे में अच्छी तरह से ये लगभग सेट हो जाएगा। यदि आपके पास टाइम है तो 1 घंटे के लिए भी रख सकते हो। दूसरी तरफ क्या करेंगे, 1 गाजर लेंगे, 1 टुकड़ा शिमला मिर्च, 1 प्याज और थोड़ा सा धनिया पत्ती। मेरे पास इतनी सारी सब्ज़ी थी तो उतना ही मैं ले ली, आपके पास और है तो और डाल दो। तो अब उसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डाल के और साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा पाव भाजी मसाला फ्लेवर के लिए। यदि है तो डालें, नहीं है तो कोई बात नहीं, कोई और भी मसाला आप डाल सकते हो, लेकिन इसमें मसाले की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो बस इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, एक बात का और ध्यान रखना है कि जब आप बनाओगे ना उसी टाइम इसमें नमक डालना है। यदि आप पहले से नमक डाल के रखोगे ना तो गीला हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखना है। तो अब देखिए मसाला में नमक मिक्स हो गया है। तो चलते हैं फिर अब नाश्ता बनाने की ओर। तो जब आधा घंटा हो चुका है, आधा घंटा में अच्छी तरह से हल्का हल्का फर्मेंट हो गया, अच्छी तरह से तो नहीं हुआ है। तो अब ढक्कन खोल लेते हैं।
तो हल्का सा कलर चेंज हुआ है, तो आप देख सकते हो। बस ऐसे में भी बन जाएगा नाश्ता आसानी से, एकदम जालीदार बनेगा। तो अब इसमें डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार, साथ में ही डालेंगे थोड़ा सा खाने का सोडा, जिसको हम लोग मीठा सोडा कहते हैं। मीठा सोडा इसलिए डाल रहे हैं ना कि मीठा सोडा डालने से क्या होगा, हल्का जालीदार बनेगा, हल्का बनेगा, फुला फुला बनेगा। तो डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और मिक्स भी कैसे करेंगे, लगातार 1 से 2 मिनट तक, कि एकदम फ्लफी हो जाए और हल्का हो जाए। और ऐसा कुछ नहीं है कि एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है, लेकिन यदि हम कोई भी चीज़ को मिक्स करते हैं तो एक ही डायरेक्शन में मिक्स करते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो देखिए अब ये घोल बन के रेडी हो गया ना, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है, पतला भी नहीं है। तो दूसरी तरफ क्या करेंगे, घोल तो रेडी है, एक तवा गरम करेंगे। जब तवा हल्का सा गरम हो जाएगा तो उसमें एक एक चम्मच घोल डालेंगे। छोटा चम्मच था इसलिए मैं थोड़ा सा एक चम्मच और थोड़ा सा और डाल दे रही हूँ, लेकिन बड़े चम्मच से आप डालोगे ना तो एक चम्मच में आसानी से हो जाएगा। और यदि आप इस घोल का पतला चीला बनाओगे ना, वो एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो जैसा सुविधा लगे उस हिसाब से आप कर लो। तो मैं मोटा मोटा उत्पम की तरह बना रही हूँ। अब इस तरह से सब्ज़ी डाल देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ये उत्पम है, लेकिन उत्पम नहीं है, उत्पम से कई गुना ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। दाल और चावल है ना, तो अच्छा टेस्ट आता है। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसके ऊपर कितना सब्ज़ी डालना चाहते हो। यदि ज़्यादा सब्ज़ी खाना पसंद करते हो तो ज़्यादा डाल दो, और यदि थोड़ा सा कम पसंद है तो थोड़ा सा कम भी डालो, क्योंकि आज के डेट में बच्चे लोग सब्ज़ी खाना कहाँ पसंद करते हैं। तो इस बहाने आप बच्चों को सब्ज़ी खिला सकते हो। तो बस अब क्या करेंगे, सीखने के लिए छोड़ देंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे, आधा चम्मच भी नहीं लगेगा, आधा चम्मच से कम में हो जाएगा। और यदि आप बिना तेल का बनाना चाहते हो तो बिना तेल का भी बना सकते हो, लेकिन जब आप बच्चों के हिसाब से बना रहे हो तो थोड़ा सा तेल डाल के बनाओ, क्योंकि बच्चों को मतलब मीन्स पसंद आता है, हल्का सा क्रिस्पी रहेगा और बच्चे में क्या नुकसान करेगा तेल। तो बस अब इस तरह से एक बार पलट लेते हैं। अब पलट के दूसरे साइड भी सेक लेंगे। आप देख सकते हो एक साइड बहुत ही अच्छा कलर आया है, हल्का हल्का सा गोल्डन कलर का है और एकदम फूला फूला बना है। और सबसे ख़ास बात मेरे को लगा ना फ्रेंड्स कि एकदम ये सॉफ्ट लगा बना के रखने के बाद। तो अब दोनों साइड सीख चुका है, तो अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम ऐसे ही सेक लेंगे। तो चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ खाओ, केचप के साथ खाओ। और मैं इसका चीला भी बना के ट्राई करी, बहुत ही अच्छा बना। तो आप इस घोल का चीला भी बना सकते हो। एकदम सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा गर्म है इसलिए मैं फोल्ड नहीं कर पा रही हूँ। तो मैं तोड़ के दिखाती हूँ कितना अच्छा जालीदार बना है। तो फ्रेंड्स अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।